नमस्कार। मैं बलवंत ठाकुर जी को तब से जानता हूं जब ये जम्मू विश्वविद्यालय में लॉ डिपार्टमेंट के विद्यार्थी थे। मैं भी इसी विश्वविद्यालय में अध्यापन का कार्य करता था। इनकी विलक्षण प्रतिभा की झलक तभी मिलना शुरू हो गई थी। इन्होंने कितने ही राष्ट्रीय स्तर के पुरस्कार और इनाम जम्मू यूनिवर्सिटी की झोली में डाले थे। अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद इन्होंने एक ऐसा निर्णय लिया जिसकी प्रशंसा मैं आज तक करता हूं। इन्होंने फैसला किया कि ये कोई दूसरा प्रोफेशन ना अपनाकर रंगमंच को ही अपना प्रोफेशन बनाएंगे और इस बात को, इस निर्णय को भविष्य ने बिल्कुल सही सिद्ध किया। इन्होंने निकलकर यूनिवर्सिटी से नटरंग की नाम की संस्था की बुनियाद रखी और इस बुनियाद रखने के साथ ही Jammu में रंगमंच के आंदोलन की बुनियाद रखी गई। और जितना बड़ा आंदोलन नटरंग ने और बलवंत ठाकुर ने रंगमंच के क्षेत्र में Jammu में लाया, ऐसा कभी पहले नहीं हुआ। इन्होंने कितने ही नाटक, कितने ही नाटकों का मंचन Jammu में, Jammu के बाहर देश में और फिर विदेशों में जाके किया, वैसा पहले कभी नहीं हुआ था। इसके अलावा इन्होंने कितने ही युवाओं को और कितने ही बच्चों को रंगमंच के लिए ट्रेन किया। और ख़ास बात यह है कि इनके नाटक बाहर इतने अधिक पसंद किए गए अपनी कलात्मकता के कारण कि वो अपने आप में वो भी एक मिसाल है। और एक और चीज़ जिसके लिए हम इनके हमेशा ऋणी रहते हैं वो है कि इन्होंने बाकी भाषाओं के नाटकों के साथ-साथ डोगरी के नाटक भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेले, और जैसे उसमें घुमाई है या बाबा जित्तो है, जिससे ना सिर्फ डोगरी नाटकों का नाम सारी दुनिया में हुआ बल्कि हमारी डोगरी भाषा और डोगरी साहित्य भी सारी दुनिया तक पहुंचा। इसके लिए हम इनके हमेशा आभारी हैं। असल में बलवंत ठाकुर का व्यक्तित्व एक ऐसा अद्भुत मिश्रण है, इनमें कलात्मकता है, इनमें रंगमंच की प्रतिभा है और साथ ही मैनेजरियल स्किल बहुत ज़्यादा है। इसी के कारण ये जीवन में बहुत सफल हुए हैं। इनको पद्मश्री भी मिला है, हम हमें उसकी भी बहुत खुशी है और बड़ा गर्व है। हम इनको अपनी शुभकामनाएं देते हैं और ये अधिक से अधिक सफल हों, आगे भी सफल हों।